रामगढ़ गैस तापीय विद्युत गृह ने 25 वर्षों में किया सर्वाधिक विद्युत का उत्पादन। बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। अगर आप राजस्थान से संबंधित जो भी भर्ती परीक्षाएँ हैं, चाहे वो पटवार रही हो, ग्राम सेवक हो, या फिर जो भी आप दे, जैसे कि कॉलेज लेक्चरर का है, RPSC first grade second grade हो, और ये राजस्थान से संबंधित जो भी एग्ज़ाम आप दे रहे हो, उसकी तैयारी कर रहे हो, तो ये बहुत ज़रूरी है कि इन जैसी जो घटनाएँ हैं अखबारों में रोज़ाना जो आती है, न्यूज़पेपर सभी के पास होते हैं, लेकिन हमें उसमें से चुनना क्या है, यानी हमारे कंपटीशन के हिसाब से कौन सी ऐसी जो न्यूज़ है वो हमारे लिए काम की है, वही मैं निकालने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आपको इससे मदद मिले। नमस्कार, स्वागत आप सभी का एजुकेशन चैनल में। इंपॉर्टेंट खबर यह है कि रामगढ़ गैस तापीय विद्युत गृह ने 25 वर्षों में किया सर्वाधिक विद्युत का उत्पादन। राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम का रामगढ़ गैस तापीय विद्युत गृह की 35.5 मेगावाट क्षमता की गैस टरबाइन एक ने पिछले वित्तीय वर्ष में करीब दो हज़ार छह सौ सत्रह पॉइंट चौवन लाख यूनिट विद्युत का उत्पादन किया है। यानी कि यह जो पिछले वर्षों से अगर हम देखें तो यह पिछले 25 वर्षों में सर्वाधिक उत्पादन का नया कीर्तिमान बनाया है। तो ये एक अच्छी खबर है, इंपॉर्टेंट खबर है और आने वाले एग्जाम्स में जरूर इससे संबंधित जो प्रश्न है वो बनेंगे। तो आप याद रखें, जो रामगढ़ गैस तापीय विद्युत गृह है कि 35.5 मेगावाट क्षमता की गैस टरबाइन एक ने पिछले वित्तीय वर्ष में करीब 2617.54 लाख यूनिट विद्युत उत्पादन हुआ है और यह पिछले 25 वर्षों में सर्वाधिक उत्पादन का नया कीर्तिमान है। इसी तरह से आप देखेंगे तो वर्ष उन्नीस सौ छियानवे और सत्तानवे में ये स्थापित है Ramgarh gas thermal power plant कि यह जो गैस टरबाइन है वो पिछले 25 वर्षों से लगातार विद्युत का उत्पादन कर रही है। यानी अगर इसकी स्थापना की अगर बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ छियानवे और सत्तानवे में ये स्थापित है। कौन सा? Ramgarh gas thermal power plant. और तभी से यहाँ पर जो गैस टरबाइन है वो पिछले 25 सालों से ये क्या कर रहा है, लगातार विद्युत का उत्पादन कर रही है। विद्युत गृह की जो है सैंतीस पॉइंट पाँच मेगावाट क्षमता की गैस टरबाइन दो में भी लगातार दो सौ इक्यावन दिन में बिजली का उत्पादन हुआ है। देखिए, इसमें अगर विद्युत उत्पादन की बात करेंगे तो इसमें आपने पैंतीस पॉइंट पाँच क्षमता वाली जो गैस टरबाइन एक है उसने दो हज़ार छह सौ सत्रह पॉइंट चौवन लाख जो यूनिट है वो विद्युत का उत्पादन किया है। इसी तरह से इसी विद्युत गृह की एक और एक है सैंतीस पॉइंट पाँच मेगावाट क्षमता की गैस टरबाइन टू, इसमें भी लगातार दो सौ इक्यावन दिन, यानी इन्होंने पूरे दिन को जो गिन करके इसका हिसाब लगाया है कि दो सौ इक्यावन दिन के अंतर्गत जो बिजली का उत्पादन जो है इसमें हुआ है। तो अच्छी खबर है आपके लिए और अक्सर एग्ज़ाम में इससे संबंधित जो है वो प्रश्न पूछे जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर आप राजस्थान से संबंधित कोई भी कंपटीशन देते हैं तो उसके हिसाब से ये वाली जो विद्युत है इसमें कितना उत्पादन हुआ है और इसमें इसका कितनी क्षमता है, कितना इसने उत्पादन लास्ट किया था और कितने 25 वर्षों में सर्वाधिक उत्पादन करके नया जो कीर्तिमान बनाया है वो कौन सा है। तो प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि मान लीजिए जो रामगढ़ गैस तापीय विद्युत गृह है उसकी क्षमता कितनी है, या फिर उसकी गैस टरबाइन एक ने वित्तीय वर्ष में कितनी लाख यूनिट विद्युत का उत्पादन किया था और नया कीर्तिमान जो है वो कब बनाया। तो इससे संबंधित जो प्रश्न है एग्जाम में ज़रूर आते हैं। तो आप video को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपके साथ जो भी पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।